नमस्कार, मैं हूं मनोज्ञा लोईवाल। स्वागत है आपका इस लाइव में और ये लाइव सीधा बाबा केदारनाथ के धाम से, इसलिए हर हर महादेव। बाबा के कपाट कल खुलेंगे 6 मई को छह बज के पच्चीस मिनट पर। जुड़िएगा हमारे साथ क्योंकि हम आपको दिखाएंगे बाबा के कपाट खुलते हुए जो छह महीने बाद खुलेंगे। खासियत क्या है देख लीजिए, सजावट देखते ही बनती है। जय श्री केदार। ये तो मंदिर की सजावट है, मूर्ति अभी अलग रखी हुई है जिसे डोली के साथ लाया गया है उखी मठ से, और उखी मठ से जितने लोग आते हैं वो भी हमारे साथ हैं। बाबा के साथ डोली में चल कर आए हैं, क्या अनुभव रहता है?
जी, अनुभव ये है कि सबसे पहले तो इतना ऊपर पैदल रास्ता सत्रह किलोमीटर का, और बिल्कुल भी ऐसा भी नहीं लगा है कि हम लोग एक सीढ़ी चढ़ के आए हों। ऐसा बिल्कुल थकान, बिल्कुल इतना आ, क्या कहते हैं कि ऊर्जा महसूस होती है। अगर सच्चे मन से अगर भगवान महादेव के दरबार में बिल्कुल
अच्छा, महादेव के दरबार में लोग नंगे पैर आते हैं, ये पूरा रास्ता आपने नंगे पैर तय किया है। यहाँ जीरो डिग्री तापमान है, जीरो डिग्री सेल्सियस से तीन से पांच डिग्री सेल्सियस, यानी शून्य से पांच डिग्री सेल्सियस तापमान में नंगे पैर चलकर आना।
ये मेरा संकल्प था कि चाहे वो गर्मी हो और रास्ते में और चाहे यहाँ की बर्फबारी, बाबा के दरबार में नंगे पांव जाने हैं। और मुझे यही आश्चर्यचकित हो रहा है कि वास्तव में भक्ति में कितनी बड़ी शक्ति है। मेरे पाँव बिल्कुल इस तरह से हल्का किसी का दर्द भी करता है कि भाई इतने दूर से चल के आए, मैं अभी बिल्कुल इतना ही और चल के चढ़ सकता हूँ, पर यह है कि केवल बाबा के आशीर्वाद से इतना ज़्यादा जो है ऊर्जा महसूस होती है। भगवान डोली के साथ हम नीचे से आए और मैंने हरिद्वार से इस बार संकल्प लिया था मैं नंगे पाँव ही जो है बाबा के दर्शन के लिए जाऊंगा।
देखिए, ये उत्साह देखते ही बनता है, लेकिन जो लोग गा रहे हैं उनसे भी पूछते हो, मैं अगर आपको पूजा के समय डिस्टर्ब नहीं कर रही हूँ तो ये जरा गा कर हमें बता दें, बात सिर्फ फिल्म के संगीत की नहीं है बल्कि उत्साह की भी है।
<clears throat> तो मैं अपना ही लिखा सुनाता हूँ कुछ।
पहले ये फिर दूसरा, घूम के जरा।
नमो नमो जी शंकरा, भोलेनाथ शंकरा, रुद्रदेव हे महेश्वरा, रुद्रदेव हे महेश्वरा। सृष्टि के जन्म से भी पहले तेरा वास था, ये जग रहे या ना रहे, रहेगी तेरी आस था। क्या समय क्या प्रलय, दोनों में तेरी महानता महानता। सीपियों की ओट में मोतियां हो जिस तरह, मेरे मन में शंकरा तू बसा है उस तरह। मेरा कर्म तू ही जाने क्या बुरा है क्या भला, तेरे रास्ते पे मैं तो आंख मूंद के चला। तेरे नाम की जोत ने सारा हर लिया तमस मेरा।
नमो नमो शंकरा।
नमो नमो जय शंकरा, भोलेनाथ शंकरा, रुद्रदेव हे महेश्वरा।
बड़ी तसल्ली मिलती है गाकर।
सुकून मिलता है। मैं बताया, मैं 2011 में आया था यहाँ केदारनाथ, और मैं भगवान शिव और सती को ही मानता हूँ, मेरे गुरु वही हैं, सब कुछ मैंने अपना उन्हीं को समर्पित किया हुआ है। और जब मैं 2011 में यहाँ आया तो मैं बाबा केदार की कसम खा के बोलता हूँ, मुझे साक्षात जैसे आप मेरे सामने हो वैसे उन्हीं के दर्शन हुए।
आप अपना लिखा भी कुछ सुना रहे थे?
सुना रहा हूँ मैं आपको, मैंने लिखा, बेसिकली मैं लिरिक्स लिरिक्स राइटिंग करता हूँ, <clears throat> तो है गाना, हो हो शिव ही शिव शिव मैं जपूं, शिव से ही मेरी आस है, शिव ही मेरी भूख है और शिव ही मेरी प्यास है, शिव ही शिव शिव मैं जपूं, शिव से ही मेरी आस है, शिव ही मेरी भूख है और शिव ही मेरी प्यास है। ओ केदारा तेरा नाम प्यारा, ओ केदारा तेरा नाम प्यारा, तुझसे ही चमके मेरा सितारा, मेरी श्वास में तू ही प्राण है। हाँ शिव ही शिव शिव मैं जपूं, शिव से ही मेरी आस है, शिव ही मेरी भूख है और शिव ही मेरी प्यास है।
क्योंकि शिव पे ही आस है और यही विश्वास है। देखिए, ये बात विश्वास की नहीं है, ये बात उस अखंड प्रेम की है जो हर भक्त के लिए यहाँ पर दिल में बसा होता है। बाबा के मंदिर के कपाट जैसे ही खुलेंगे उसके बाद तैयारियों में एबीपी की पूरी टीम लगी हुई है। विनोद है हमारे साथ, इन्हें हम ये कह सकते हैं कि उत्तराखंड चप्पे चप्पे को जानते हैं और आज बाबा केदारनाथ के धाम पर भी कवरेज पर।
बिल्कुल। देखिए, मैं आपको सबसे पहले बताऊं कि जो ये विहंगम दृश्य हमारे ABP न्यूज़ के दर्शक देख रहे हैं, वो खुद इस बात की अनुभूति प्राप्त कर सकते हैं कि जो भी आज कपाट खुलने से पहले तमाम श्रद्धालु यहाँ पर हैं। इसी की ये जो भीड़ है डबल होगी, ट्रिपल होगी, तमाम श्रद्धालु यहाँ पर पहुँच रहे हैं।
आपका क्या अनुभव रहता है विनोद, ये तो बताइए।
मेरा अनुभव ये रहता है कि शायद मैं ऐसा पहला प्राणी हूँ कि मैं हर चारों धामों में जाना चाहता था, लेकिन मैं करीब लगातार पांचवें पांचवी या छठी बार इसी धाम में आ रहा हूँ और शायद इस बार मैं सेकंड दूसरी बार बद्रीनाथ जी जाऊँ। लेकिन बाबा काफ़ी कठिनतम जो यात्रा है वो बाबा केदार की है।
मुश्किल है बड़ा केदारनाथ का सफर।